जय हिंद दोस्तों, मैं नवीन शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सब एकदम अच्छे हैं, एकदम बेहतरीन हैं। एक बार सारे प्यारे दोस्त बताएंगे आप सब कैसे हैं। बहुत बढ़िया। अंशु राजपूत, नवीन, रजत देवबंद, राज गौतम, काम्या, अर्चना राघव, अपेक्षा पटले, सचिन मौर्य, सपना शर्मा, अर्पित मिश्रा, राजपूत नवीन, बिट्टू चौधरी, सभी प्यारे दोस्तों का बहुत स्वागत है। और आज एक बहुत महत्वपूर्ण सी क्लास में प्यारे बच्चे हम लोग, जिसका नाम है परिवहन यानी ट्रांसपोर्ट। क्वेश्चन बहुत बनते हैं और सारे ट्रांसपोर्ट को हम इसमें कवर कर रहे होंगे। थोड़ा जल्दी चलेंगे ताकि ये पूरी क्लास हमारी एक घंटे में कवर हो पाए। ठीक है, चलेंगे भैया। तो परिवहन को शुरू करते हैं। प्यारे बच्चे ध्यान से आप लोगों को जो स्क्रीनशॉट वगैरह लेना आप लेते रहेंगे, और स्क्रीनशॉट की ही चीज़ है, इसको लिखने मत बैठना, और लिखने बैठोगे तो इसमें फिर आपका बहुत समय भी जाएगा। तो एक बार बस देख लेना चाहिए, ठीक है, ध्यान से देखेंगे। तो भारत में जो यातायात है, जो परिवहन है प्यारे बच्चे, ट्रांसपोर्ट का मतलब तो आप समझते हैं, एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचने के लिए जो साधन प्रयोग किया जाए, जो सोर्स हम लोग प्रयोग करते हैं, उसको हम ट्रांसपोर्ट कहते हैं। ठीक है, जैसे सड़क का हम प्रयोग करते हैं कहीं एक जगह से एक जगह जाने के लिए, तो चौरासी परसेंट लोग हमारे देश में प्रयोग करते हैं। आठ परसेंट लोग रेलवे का इस्तेमाल करते हैं, छह परसेंट लोग हमारे यहाँ वायुयान से सफ़र करते हैं, और प्यारे बच्चे जलमार्ग से दो परसेंट लोग सफ़र करते हैं। अजीत सिंह रहाणे मेरे दोस्त, बहुत धन्यवाद, आएंगे वापस क्लास पर। तो सबसे पहले हम सड़क की बात करेंगे, फिर रेलवे की, फिर वायु मार्ग की, और उसके बाद में फिर जल मार्ग की बात हम करेंगे। ठीक है, तो सड़क की अगर हम बात करते हैं, भारत में कुल सड़कों की जो लंबाई है वो चौसठ लाख किलोमीटर है। ठीक है, तो ये अभी बढ़ गई है, मतलब रोज ही भारत में सड़कों का निर्माण हो रहा है, तो ये संख्या ना तो आपसे कभी पूछी जाएगी और ये लगातार बढ़ती चली जाएगी। ठीक है, आगे हम बात पर आते हैं प्यारे बच्चे। अगली बात आती है राष्ट्रीय राजमार्ग। इस चौसठ लाख में से क्या बोलेंगे, जो नेशनल हाईवे है वो एक लाख चालीस हजार किलोमीटर के करीब है। जो राज्यीय राजमार्ग हैं, नेशनल हाईवे आप समझते हैं, नेशनल हाईवे एक लाख चालीस हजार किलोमीटर, राज्यीय राजमार्ग जो राज्यों के अंदर आपका एक लाख इकहत्तर हजार किलोमीटर, और अन्य सड़कें हैं आपकी साठ लाख साठ हजार किलोमीटर। इतनी बात में कोई दिक्कत? ये बहुत इंपॉर्टेंट भी नहीं है, जस्ट सिनेरियो है जानने के लिए। यहां से महत्वपूर्ण बात शुरू होती है। भारत में प्यारे बच्चे जो जीटी रोड है, जो सड़क है, इस जीटी रोड के हम जो जनक मानते हैं वो किसको मानते हैं? ऑकलैंड को। किसको माना गया है? ऑकलैंड को। ये एक अंग्रेज गवर्नर थे। दरअसल में आप लोग देखेंगे जो भारत था आपका, तो जो पश्चिम भारत है, पश्चिम भारत से ऐसे जोड़ने के लिए पेशावर से ये आपका उत्तरापथ बना था, मौर्य काल में बना था उत्तरापथ, यानी रास्ते के पेड़ वगैरह कटवा दिए गए और ये घोषित कर दिया गया कि ये जो है आपका क्या होगा, उत्तरापथ होगा। बाद में फिर आपका ये मौर्य काल में हुआ। बाद में कौन आया आपका, आप सारे बच्चे जानते होंगे कि हुमायूं को किसने हराया, एक बार कमेंट सेक्शन में बोलेंगे कौन वो व्यक्ति था जिसने हुमायूं को हराया, तो आप कहेंगे भैया शेरशाह सूरी। शेरशाह सूरी ने इस पर रास्ते को क्या बोलते हैं आपका पक्का। पक्के से मतलब है कि एकदम से इसको रजिस्टर करा दिया कि एक पक्का रास्ता है और थोड़ी मिट्टी वगैरह डलना, ये सारी चीजें कराई। आज का ये रोडी बदरपुर वाला पक्का नहीं हुआ। फिर इसको पक्का जो कराया है एकदम रोडी बजरी वाला जो रोड आपका बनता है, ये ऑकलैंड के समय पर बना है, ठीक है, जीटी रोड। इतनी बात कोई दिक्कत। भारत जो सड़क नेटवर्क में कौन से स्थान पर है? दूसरे स्थान पर है। पहले पर अमेरिका है और तीसरा स्थान चीन का है। तो भारत सड़क नेटवर्क में किसमें है प्यारे बच्चे, क्या कहेंगे? सड़क नेटवर्क में भारत का दूसरा स्थान, पहला यूएस से, तीसरा चाइना का, ठीक है। सड़क मार्ग से पैंसठ प्रतिशत माल आता है, वो तो लोगों के जाने की बात थी। माल यानी माल की जो आवाजाही है भारत के अंदर वो ज्यादातर कौन से रास्ते से होती है? वो सड़क मार्ग से होती है। यात्री जो है अस्सी परसेंट यात्रा सड़क मार्ग से करते हैं, ठीक है। राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण अधिनियम जो राष्ट्रीय राजमार्गों के लिए नियम बनाता है, उन्नीस सौ अठासी में स्थापित किया गया। मोस्ट इंपोर्टेंट, अब तक का सबसे इंपोर्टेंट डेटा है, जरूर नोट करना। क्या बोलोगे? एनएचएए नेशनल हाईवे जो अथॉरिटी एक्ट है नाइनटीन एटी एट का है, ठीक है। आगे ऐसे ही जब सड़क पर चलेंगी, मोटर गाड़ी हो चाहे बाइक हो, आपके चालान कटते हैं आदि सब कुछ कटता है। कौन से अधिनियम से कटता है? मोटर यान अधिनियम। जैसे मैंने आपको बताया था वन्य जीव अधिनियम, वन्य जीव जो आपका प्यारे बच्चे उनके लिए अधिनियम आया ताकि वन्य जीवों को हम प्रोटेक्ट कर सकें। ऐसे ही रोड पे लोगों को प्रोटेक्ट किया जाए उसके लिए नियम जो बनाया गया वो मोटरयान अधिनियम, ये भी कब का है? उन्नीस सौ अट्ठासी का है, ठीक है। पीएम ग्रामीण सड़क योजना कब आई है? ये सन दो हज़ार में आई है, जिसमें गांवों को क्या जोड़ना था? मुख्य सड़कों से जोड़ना था, पक्की रोड के माध्यम से। भारत में बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, पहली रोडवेज बस कब चली? भाई सड़क की बात कर रहे हैं तो रोडवेज सड़क, रोडवेज समझते हैं ना, सरकारी बसें जैसे उत्तर प्रदेश में चलते हैं यूपीएसआरटीसी की, Uttar Pradesh state road transport corporation की जो बसें चलती हैं। तो पहली रोडवेज बस कब चली है? वो पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को चली, देश की आजादी के दिन, ठीक है। और अवध बस डिपो से चली थी। कहां से चली थी? अवध बस डिपो से। कहां से कहां गई थी ये पहली बस? लखनऊ से बाराबंकी, ठीक है। प्यारे बच्चे, कल जो आपने डांस किया या ये गए या शादी में नहीं गए, बेटा क्लास कर लो। क्लास करोगे तो आपकी शादी हो पाएगी, और क्लास नहीं करोगे तो दुख पहुंचाओगे सबको। तो अपना फोकस यहाँ डालो अच्छे बच्चों की तरह, जैसे काम्या है, उनका फोकस अभी पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस पर है। वेरी गुड, बहुत शानदार, ठीक है, कोई दिक्कत। तेजल पाल जी वेरी गुड, बहुत अच्छे।
बहुत शानदार, शिवानी सैनी एकदम ठीक है, अनुराग यादव जी ओके। तो पहली रोडवेज बस कहाँ? लखनऊ से बाराबंकी चली। आगे आएंगे। सड़क निर्माण की संस्थाएं, जीवन में ये कहते हैं आनंद है ना, उसमें रहना चाहिए, आनंद अच्छी चीज है, लेकिन सिर्फ आनंद ये गलत चीज हो जाती है। थोड़े मजे से बाहर आओ, वो हो चुकी शादी, मजे हो चुके सबके, हमें जो मजे करने थे, तुम्हें जो मजे करने थे कर लिए। तुम्हें खाने को तो नहीं मिला ना कोई रसगुल्ला, तो ऐसे ही दूर से खुश थे तो वो अब उसका क्या हो गया, अब उनकी खुशी का मामला, वो अपनी खुशी मनाते रहेंगे, तुम अपने पढ़ाई पे आ जाओ वापस। <laughs> पढ़ाई बहुत जरूरी है। अब आते हैं सड़क निर्माण की संस्थाएं कि ये कौन सी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो रोड को बनाती हैं। तो एक है BRO, border road organisation, important fact है। कब बना था? 7 मई 1960 में। दो परियोजनाएं शुरू की गई। दो परियोजनाएं कौन कौन सी? प्रोजेक्ट तुस्कर और प्रोजेक्ट बिकान। प्रोजेक्ट तुस्कर और प्रोजेक्ट बिकान कौन से मंत्रालय के अधीन आती है? रक्षा मंत्रालय के अधीन आती हैं। अभी फिलहाल में महानिदेशक कौन है? राजीव चौधरी जी हैं। अब ये बीआरओ का काम क्या है भैया? राजीव चौधरी जी जिसको हेड कर रहे हैं, ये प्रोजेक्ट तुष्कर और प्रोजेक्ट बिकान क्यों शुरू किए गए थे? क्या बोलेंगे? इनको शुरू किया गया था भैया जो भारत के पड़ोसी देश हैं, चीन हुआ, म्यांमार हुआ, तो भारत के जो पड़ोसी देश हैं पहाड़ी क्षेत्रों में सड़क निर्माण का कार्य करती है। तो कभी भी आपसे पूछा जाए वो कौन सी संस्था है जो हिल्स एरिया में, कौन से में, हिल एरिया में सड़कों का निर्माण करती है, यानी लेह लद्दाख में सड़क कौन बनाएगा, हिमाचल में सड़क कौन बनाएगा, अरुणाचल प्रदेश में सड़क कौन बनाएगा, ये जिम्मेदारी बीआरओ की है, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन की है। ठीक है, हाल ही में बीआरओ ने दुनिया की सबसे ऊंची सड़क, कितना इंपॉर्टेंट फैक्ट है, उमलिंगला कहां पर बनाई है? चीन बॉर्डर पर बनाई है। चीन बॉर्डर पर क्या बना है? सबसे ऊंची सड़क बनी है उमलिंगला के पास बनाई है, और इसकी ऊंचाई कितनी है? 19,024 फीट इसकी ऊंचाई है। चाइना बॉर्डर पर क्या बन गया हमारा? उमलिंगला। एक तो बीआरओ हो गया 1960 में बना, प्रोजेक्ट तुस्कर, प्रोजेक्ट बेकान लाए गए, पहाड़ी क्षेत्रों में सड़क निर्माण करता है, उमलिंगला सबसे ऊंची सड़क बनाई है। ऐसे ही NHAI, national highway authority of India, आप कभी नेशनल हाईवे पर प्यारे बच्चे गए होंगे तो एनएचएआई का बोर्ड किस किस ने देखा है, एक बार थम्स अप करें। मैक्सिमम सभी बच्चों ने देखा होगा। तो ये एनएचएआई जो है ये उन्नीस सौ पचानवे में स्थापित हुआ, लेकिन इसका जो एक्ट है वो 1988 का है।
1988 के अधिनियम से इसको स्थापित किया गया और कब? उन्नीस में कर दिया गया। हेडक्वार्टर एनएचएआई का ssc कई बार पूछ चुका है। National highway authority of India का मुख्यालय कहां पर है? नई दिल्ली में है। वर्तमान अध्यक्ष कौन है इसके एनएचएआई के? अलका उपाध्याय है ये वर्तमान अध्यक्षा हो गई। क्या बोलोगे? अध्यक्षा। national highways को मैन्युफैक्चरिंग करता है, यानी कि समतल पर, पहाड़ी क्षेत्र के लिए बीआरओ हो गया, समतल पर जो नेशनल हाईवे बनेंगे उनको एनएचएआई बनाएगा। ठीक है, बहुत बढ़िया रजत देवबंद जी, बहुत शानदार जवाब दिया है समतल पर। ऐसे ही तीसरा डिपार्टमेंट है प्यारे बच्चे पीडब्ल्यूडी, भारत का सबसे भ्रष्ट डिपार्टमेंट भी जिसको कहा जाता है, पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट। कहते हैं पीडब्ल्यूडी में कोई नौकरी करता है तो उसके मजे हैं <laughs> उसके कमाई बहुत हो जाती है। लोक निर्माण विभाग, हिंदी में बोलते हैं पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट, पीडब्ल्यूडी। अब मैंने आपको, अगर जिन बच्चों ने इतिहास को पढ़ा होगा, मैंने बार बार बताया है, लोक निर्माण विभाग की स्थापना, पीडब्ल्यूडी की स्थापना किस गवर्नर के समय पर हुई थी? तो आप कहेंगे भैया डलहौजी था। डलहौजी जो कब आया था आपका? 1848 से 56, कैनिंग से पहले, कैनिंग 56 से 62 था, 48 से 56, तो डलहौजी के समय पर। तो पीडब्ल्यूडी की स्थापना कब हुई है? अठारह सौ चौवन में हुई है, बहुत इंपॉर्टेंट ईयर है। अब ये क्या काम करता है? समतल पर नेशनल हाईवे एनएचएआई बना रहा है, पहाड़ी क्षेत्रों में बीआरओ ने बनाया जो 1960 में बना। एनएचएआई स्थापित हुआ 1988 के अधिनियम से उन्नीस सौ पचानवे में। पीडब्ल्यूडी अठारह सौ चौवन में क्या करता है? जिला स्तर और ग्राम स्तर की सड़कों के देखरेख का कार्य करता है। मरम्मत आदि, निर्माण आदि, इन सब कार्यों को कौन देखेगा? वो देखेगा आपका पीडब्ल्यूडी। राष्ट्रीय राजमार्ग और अवसंरचना विकास निगम लिमिटेड, ये राष्ट्रीय राजमार्ग कहां क्या आवश्यकता है, क्या होना चाहिए, उस पर विचार करने के लिए क्या बोलेंगे? इसकी स्थापना हुई है 2014 में, और क्योंकि आप लोग जानते हैं बीजेपी का सड़कों पर बड़ा ध्यान है, सड़क निर्माण पर, तो सड़क निर्माण के लिए प्यारे बच्चे क्या बोलेंगे, 2014 में उन्होंने एक विभाग बनाया है NHIDSL, national highways and infrastructure development corporation limited. क्या बोलते हैं इसको? एनएचआईडीसी। ठीक है जी, आगे अब बात आएंगे प्यारे बच्चे, सबसे लंबा जो हमारा राजमार्ग है वो कौन सा है?
सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग, मोस्ट इंपोर्टेंट, ये जरूर नोट करें आप, एन एच फोर्टी फोर है। अभी आएंगे, इनकी लेंथ भी आएंगी सबकी। सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग क्या है? आप कहेंगे एन एच फोर्टी फोर है। स्वर्णिम चतुर्भुज एक योजना है उन्नीस सौ, क्या बोलेंगे, अटल बिहारी वाजपेयी जी के द्वारा चलाई गई। स्वर्णिम चतुर्भुज भारत के चार महानगरों, कौन से चार महानगरों आप सब जानते हैं, दिल्ली, मुंबई, चेन्नई एंड कोलकाता, इन चारों को जोड़ने का काम करता है। और जो हमारा स्वर्णिम चतुर्भुज है इसकी कुल लंबाई है पांच हजार आठ सौ छियालीस किलोमीटर। अभी दिख रहा है, जूम कर लिया भैया मैंने, सीन टू पे दिखा दो इसको, सीन टू पे देख लेंगे एक बार, अभी दिख गया होगा सबको। तो पांच हजार आठ सौ छियालीस स्वर्णिम चतुर्भुज चार लाइन का बना हुआ है, चार महानगरों को जोड़ता है, ठीक है। और इनकी लेंथ है, और ssc ने इस लेंथ से क्वेश्चन पूछा हुआ है दोस्त, ये मत समझना ये बहुत महत्वपूर्ण नहीं है, बहुत महत्वपूर्ण डेटा है। आप में से कुछ बच्चे अपने आप ही दिमाग में इमेज बना लेते हैं ये महत्वपूर्ण है, ये नहीं है। तो चार नगरों को जोड़ता है, दिल्ली, दिल्ली से कोलकाता चौदह सौ तिरपन, फिर कोलकाता से चेन्नई आपका सोलह सौ चौरासी, फिर चेन्नई से मुंबई बारह सौ नब्बे और मुंबई से दिल्ली क्या बोलोगे, ये है आपका चौदह सौ उन्नीस। तो कौन से दो महानगरों के बीच की लंबाई सबसे ज्यादा है? कलकत्ता से चेन्नई, केसी, कलकत्ता से चेन्नई सोलह सौ चौरासी, और सबसे कम है सीएम, क्या बोलोगे, सबसे कम है सीएम, क्या बोलोगे, चेन्नई से मुंबई बारह सौ नब्बे। आर के जायसवाल जी अभी आएंगी सबकी लेंथ भैया, ठीक है, कोई दिक्कत आ गया। स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना का संबंध सड़क परियोजना से है, जिसमें चार बड़े महानगरों को जोड़ा गया है। किसको जोड़ा गया है? चार बड़े महानगरों को जोड़ा गया है, जिसमें प्यारे बच्चे आपका एक आता है उत्तर से दक्षिण गलियारा, यह भी बहुत इंपॉर्टेंट डेटा है। चार महानगर समझ गए कौन कौन से? दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता, पांच हजार आठ सौ चालीस, ठीक है। उत्तर दक्षिण गलियारा जो नॉर्थ साउथ कॉरिडोर है, यानी कि गलियारे का क्या मतलब हुआ? गलियारे का मतलब होता है दो दिशाओं को जोड़ने वाला। अब जो नेशनल हाईवे है उसमें कोई दिशा तो होती नहीं कि वो किन्हीं दो दिशाओं को जोड़ेगा, वो तो स्थानों को जोड़ता है। लेकिन किसी जियोग्राफिकल कंडीशन में किन्हीं दो दिशाओं को जोड़ने वाला ये गलियारा कहलाता है। ध्यान से देख लेना। एक है आपका श्रीनगर जम्मू एंड कश्मीर से कन्याकुमारी। कन्याकुमारी कहां पड़ता है? तमिलनाडु में। ये अड़तीस सौ छह किलोमीटर है, आप इधर देख सकते हैं आराम से। उत्तर दक्षिण गलियारा चिंटू पर दिखा देंगे एक बार।
ये क्या हो गया आपका कन्याकुमारी पॉइंट हो गया यहां पर, और ऊपर जम्मू से शुरू होता है तो ये उत्तर से दक्षिण को जोड़ रहा है, यहां से घूमते हुए नॉर्थ से किसको, साउथ को जोड़ता है। ठीक है, नॉर्थ से साउथ को जोड़ता है। ऐसे ही पूर्व से पश्चिम गलियारा जो है वो 3507 किलोमीटर का है। पोरबंदर गुजरात, गुजरात आप जानते हैं भारत के पश्चिम में है, और सिलचर किधर है आपका प्यारे बच्चे, असम में, ये भारत के पूर्व में है। ठीक है, तो क्या बोलेंगे, पोरबंदर गुजरात से सिलचर असम को जोड़ता है, 3507 किलोमीटर है। ठीक है जी। North south corridor and east west corridor एक दूसरे को झांसी में काटते हैं, यानी यूपी झांसी में। तो क्या बात समझे आप लोग, नॉर्थ से साउथ और उत्तर से दक्षिण कहां काटेंगे एक दूसरे को, एक दूसरे को झांसी में काटते हैं। क्या बोलेंगे, एक दूसरे को ये झांसी में काटते हैं। आगे आएंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है, चिंटू पे दिखाएंगे एक बार। ये हो गया प्यारे बच्चे आपका, देख पा रहे होंगे आप रेड कलर की लाइन, ये उत्तर दक्षिण के लिए आ रहा है 3807 किलोमीटर का, और 3806 सॉरी, और 3507 किलोमीटर का ये पोरबंदर से शुरू होकर असम के सिलचर तक, यहां तक जाता है घूमते हुए। और एक दूसरे को ये लोग कहां काटते हैं, दोनों के दोनों झांसी में। ठीक है, कोई दिक्कत? आगे आएंगे। अब लोग हम आएंगे डिफेंस कॉरिडोर बनाया गया एक, क्या बोलोगे, डिफेंस कॉरिडोर, यानी रक्षा के लिए, भारत की रक्षा को, डिफेंस मामलों को, सेना आदि के लिए डिफेंस कॉरिडोर बनाया गया। नंबर एक तमिलनाडु में और उत्तर प्रदेश में। पहली चीज तो भारत के किस राज्य में डिफेंस कॉरिडोर है, चार ऑप्शन देगा, उनमें से एक इनको रख लेगा और बाकी तीन अदर दे देगा, इन दोनों में से एक को ले लेगा। तो आप क्या कहेंगे, तो तमिलनाडु ऑप्शन पर टिक करेंगे या उत्तर प्रदेश पर। अच्छा, ये देखेंगे ध्यान से, ये ऐसे यूपी का मैप यहां पर लगा हुआ है और यहां तमिलनाडु का। तमिलनाडु के होसुर को चेन्नई से, तिरुचिरापल्ली, कोयम्बटूर और इनको सलेम से जोड़ा हुआ है। ऐसे ही उत्तर प्रदेश में आपका अलीगढ़ से आगरा, लखनऊ, कानपुर, चित्रकूट और झांसी को जोड़ा हुआ है। ठीक है, चिंटू पर दिखा दिया करो भैया मैप हमेशा, नवीन इसकी आवश्यकता नहीं होनी चाहिए भाई, अपना आप दिखा दिया करो, बीच बीच में दिखाते रहा करो सिंटू। तो इनको आपस में जोड़ने के लिए डिफेंस कॉरिडोर बनाया गया। तो सबसे इंपॉर्टेंट है डिफेंस कॉरिडोर कौन से।
डिफेंस कॉरिडोर प्यारे बच्चे किसमें है? आपका तमिलनाडु और उत्तर प्रदेश में है। ऐसे ही बात करेंगे हम भारतमाला प्रोजेक्ट कब स्थापित हुआ? 31 जुलाई 2015 भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने इसको स्थापित किया। देश के 550 जिलों को जोड़ने का लक्ष्य, क्या बोलोगे? देश के 550 जिलों को जोड़ने का लक्ष्य रखा गया है, ओके, भारतमाला प्रोजेक्ट में। अब आते हैं जो बच्चे एन एच फोर्टी फोर की हाइट लंबाई पूछ रहे थे, वापस आएंगे। तो अगर हम बात करते हैं एन एच फोर्टी फोर की, तो आप देख पाएंगे उत्तर दक्षिण गलियारे से भी बड़ी लंबाई है। क्या बोलेंगे? प्रशांत कुमार, इतने दिन से जो सलाह आपको दी गई है उसको फॉलो करें। पेपर से दो दिन पहले सलाह नहीं मांगते प्यारे बच्चे। मैंने पिछली क्लासेस में आपको बताया हुआ है क्या पढ़ना है। सबसे लंबा क्या बोलोगे? पुराना नाम इसका एन एच सेवन था, ग्यारह राज्यों से गुजरता है और इसकी जो लेंथ है ये सैंतीस सौ पैंतालीस किलोमीटर है। कितनी है? सैंतीस सौ पैंतालीस किलोमीटर। किसको किससे जोड़ता है? श्रीनगर को कन्याकुमारी से। ये सबसे लंबी सड़क है, यानी कि उत्तर दक्षिण गलियारे से भी आगे। N H forty seven A, N H forty seven A, इसकी लंबाई कितनी है? छह किलोमीटर। कहां पर है? केरल में स्थित है। क्या बोलेंगे? केरल में स्थित है और ये सबसे छोटा है। केरल के प्यारे बच्चे कन्नूर और वेलिंगटन द्वीप को आपस में जोड़ता है। तो सबसे लंबा और सबसे छोटा याद करें। और जिन बच्चों ने उत्तर प्रदेश लेखपाल का क्वेश्चन मतलब पेपर दिया होगा वो जानते हैं क्वेश्चन पूछा गया। अगर हम बात करते हैं दूसरा सबसे लंबा, वो एन एच ट्वेंटी सेवन है। एन एच ट्वेंटी सेवन पैंतीस सौ सात किलोमीटर कहां से कहां है ये बिल्कुल याद करने की आवश्यकता नहीं है। एन एच फोर्टी एट अट्ठाईस सौ सात किलोमीटर है। ठीक है, क्या बोलेंगे आपका प्यारे बच्चे? एन एच फिफ्टी टू फिर चौथे स्थान पर आता है। क्या बोलेंगे? N H forty two, oh sorry, N H fifty two आपका तेईस सौ सत्रह किलोमीटर आता है। ठीक है, कोई दिक्कत? आगे आएंगे। नेक्स्ट, जीटी रोड के बारे में आपको पता होना चाहिए। N H nineteen, N H one और एन एच टू थे पहले, इनको संयुक्त रूप से जीटी रोड कहा जाता है। त्यागी जी कह रहे हैं अड़तीस सौ छह नॉर्थ साउथ कॉरिडोर, तो फिर ज्यादा कैसे? क्या ज्यादा? एन एच फोर्टी फोर को बोल दिया क्या मैंने? नहीं, मैं बोलना चाह रहा हूँ नॉर्थ साउथ जो कॉरिडोर है वो थोड़ा ज्यादा लंबा है किससे? एन एच फोर्टी फोर, तो शायद मैंने उल्टा बोल दिया होगा, रियली सॉरी। नहीं प्यारे बच्चे, maths by Atul Pandey, no. N H sixteen, अब यहां पर आ जाओ, इसको मोस्ट इंपोर्टेंट नोट करके रखना कि SSC CGL ने आपका शहरों को जोड़ने वाले कुछ आपके क्या पूछे हुए हैं।
कुछ जो आपके नेशनल हाईवे हैं पूछे हुए हैं, जैसे एन एच सिक्सटीन किसको जोड़ता है? चेन्नई और कोलकाता को, ठीक है। एन एच फोर्टी एट किसको? डीसी दिल्ली और चेन्नई को। 52 पंजाब और कर्नाटक को। ऐसी एन एच थर्टी है उत्तराखंड से आंध्र प्रदेश। एन एच सिक्स है आपका मेघालय से मिजोरम को जोड़ता है। एन एच वन श्रीनगर से लेह को जोड़ता है। सबसे अधिक सड़क घनत्व किसका है? हमारा केरल का है, ठीक है। और सबसे कम सड़क घनत्व जो है वो अरुणाचल प्रदेश का, ठीक है। घनत्व समझते हैं आप, जैसे कि मैं बात कर रहे हैं कि एक स्टेट है, स्टेट में जो सड़कों का जाल है वो किस अनुपात में है, क्या रेशियो है, तो सबसे ज्यादा जो डेंसिटी है रोड्स की वो केरला में है, छोटा भी है केरल। सबसे कम सड़क घनत्व जो है वो अरुणाचल प्रदेश में, यानी यहाँ सड़कें सबसे कम है। और सबसे अधिक सड़कें अगर हम बात करें रोड्स के तो कहां पर होगा आपका, आप कहेंगे जी महाराष्ट्र में। नहीं, नोट नहीं करना, नोट करोगे चार दिन में तैयार करोगे, आराम से स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं, अपने फोन में लेकर के पढ़ें, ये स्मार्ट स्टडी है, ठीक है। सबसे कम सड़कें कहां पर हैं? सबसे कम सड़कें ये सिक्किम में, ठीक है। पहाड़ी एरिया है, लोग भी कम हैं और सड़कें भी कम हैं। राष्ट्रीय राजमार्गों की लंबाई सबसे ज्यादा कहां पर? महाराष्ट्र में है। सिर्फ इतना याद करें, एक पॉइंट, ना उत्तर प्रदेश ना राजस्थान याद करने की आवश्यकता है। यूपी के एग्जाम वाले बच्चे जरूर याद रखें, सड़कों की लंबाई में उत्तर प्रदेश का स्थान क्या है, वो दूसरा है, ठीक है। बहुत बढ़िया, आगे आएंगे। रेल परिवहन, रेलवे ट्रांसपोर्ट की बात अगर हम करें प्यारे बच्चे, सड़क की बात हुई, आंखें बंद करें और एक बार एक क्वेश्चन का जवाब दे दें। मेरा क्वेश्चन है प्यारे बच्चे मेरा, मोटर यान अधिनियम कब आया? फटाफट से पहला प्रश्न ये था, आंसर आना चाहिए बच्चों को। प्रोजेक्ट तुषार जो है वो किससे जुड़ी हुई योजना है? सड़क निर्माण से, या फिर आपका बात करेंगे वायु परिवहन से या जल परिवहन से? प्रोजेक्ट तुस्कर, तो आप कहेंगे सड़क निर्माण, जो आपका बी आर ओ 1960 में दो परियोजनाएं शुरू की गई थी, प्रोजेक्ट तुस्कर और प्रोजेक्ट विज्ञान। उत्तर दक्षिण गलियारे की लंबाई कितनी बताई मैंने आपको? अड़तीस सौ छह किलोमीटर। और सबसे लंबा आपका हाईवे कौन सा बताया मैंने? एन एच फोर्टी फोर। बहुत बढ़िया, बहुत खूब, सही आंसर एकदम आते हुए सबके। अब आते हैं हम प्यारे बच्चे किसकी तरफ, आपका रेलवे परिवहन की तरफ। जो हमारा रेलवे ट्रांसपोर्ट है उसका स्लोगन है राष्ट्र की जीवन रेखा।
राष्ट्र की जीवन रेखा, सीन टू पर दिखा देंगे एक बार। और यहां पर मैं आपसे जानना चाहूंगा, मैंने लिखा हुआ है रेलवे दिवस 16 अप्रैल, तो क्या आप मुझे बता सकते हैं ये 16 अप्रैल को क्यों मनाया जाता है? सिर्फ चार डिजिट आपको लिखनी है और आपको जवाब देना है प्यारे बच्चे चार डिजिट में। चार डिजिट के अलावा किसी का भी उत्तर आएगा तो वो मान्य नहीं है, तो इंटेलिजेंस से आंसर देंगे। 16 अप्रैल क्यों, तो चार डिजिट लिखें। एक बच्चे ने चार शब्द लिख दिए, वो डिजिट अभी समझते नहीं है। चार वर्ड नहीं बोला, चार डिजिट लिखा है, चार डिजिट लिखा है और डिजिट में आंसर आया है किसी का भी नहीं अभी तक। पहला सबसे ठीक सटीक आंसर आया डिफेंस लवर का अठारह सौ तिरपन, ये चार डिजिट में इन्होंने दे दिया, बहुत बढ़िया, क्योंकि 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को भारत की पहली रेल चली थी। रेलवे बोर्ड की स्थापना कब हुई है? 1905 में जाकर के हुई है। पहली बार रेलवे बजट को आम बजट से अलग कर दिया गया 1924 में। 1924 में क्या हुआ? 1924 से जो हमारा आम बजट था और रेलवे बजट दोनों अलग आने लग गए। बजट जानते हैं आप, हर साल पेश होता है, तो मुझे बताएं अभी तो दोनों एक साथ पेश होते हैं, इकट्ठे दोनों एक साथ कब से कर दिए गए? फिर से एक साथ कर दिए गए 2017 से। क्या बोलेंगे? 2017 से इनको फिर से एक कर दिया गया दोनों बजट को। रेल नेटवर्क में भारत का कौन सा स्थान है? चौथा स्थान है, फोर्थ प्लेस है। पहला यूएसए, दूसरा चाइना, तीसरा रसिया। तो भारत कौन से नंबर पर है रेल नेटवर्क में? चौथे पर। अब मैं आपसे पूछूं भारत सड़क नेटवर्क में कौन से स्थान पर है, फटाफट से बताएंगे। मैंने आपको बताया पहले पर कौन था? यूएसए, तीसरे पर चाइना, और भारत कौन से पर होगा आपका सड़क नेटवर्क में? दूसरे पर होगा। शुभम पंडित एकदम सही आंसर, अर्पित मिश्रा, दीपक वर्मा जी एकदम ठीक है। अच्छा, पहली रेल कब चली थी? सीन टू पर दिखा देंगे, जब छोटा हो जाए सीन टू दिखा देंगे खुद ही। पहली रेल 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन में चली थी, मुंबई टू थाने। कहां? महाराष्ट्र में, मुंबई से थाने के बीच में। डलहौजी को रेल सेवा का जनक कहते हैं, आप सारे बच्चे जानते होंगे। ट्रेन का क्या नाम था? ट्रेन का नाम था प्यारे बच्चे ब्लैक ब्यूटी। इसमें इंजन लगे हुए थे, एक ssc के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सुल्तान सिंधु साहेब, और डिब्बों की संख्या थी इसमें चौदह। कितने? चौदह डिब्बे इसमें थे। पहली रेल डलहौजी के समय में चली और पहली इलेक्ट्रिक ट्रेन 3 फरवरी 1925। अगर बात करें अठारह सौ तिरपन से भी ज्यादा पूछा जाता है, बिजली द्वारा पहली रेल कब चलाई गई? ठीक है, 1925 में चली, बॉम्बे वीटी और कुर्ला हार्बर के बीच में। जैसे मुंबई से थाने चली है आपकी रेल, इलेक्ट्रिक ट्रेन कहां से चली है? बॉम्बे वीटी से कुर्ला के बीच में चली है। सबसे तेज ट्रेन भारत की कौन सी है? वो है प्यारे बच्चे गतिमान एक्सप्रेस।
इसी में आपको ट्रेन 18 का नाम भी दिखने को मिलता है, वंदे भारत भी, तो दोनों बराबर हैं। लेकिन कभी प्रश्न आए जब ट्रैक पर इनको इनकी टेस्टिंग हुई है तो वंदे भारत और गतिमान एक्सप्रेस लगभग बराबर हैं, 180 किलोमीटर प्रति घंटे की इनकी गति मापी जा चुकी है। अच्छा, सबसे तेज ट्रेन भारत की गतिमान एक्सप्रेस है और वंदे भारत जो है इसको हम बोलते हैं ट्रेन 18, टी एटीन। टी एटीन क्यों कहते हैं भैया जी? टी एटीन कहते हैं इसको दोस्त इसलिए क्योंकि ये भारत में बनी हुई ट्रेन है जो 2018 में निर्मित हुई, 2018 में। और वर्तमान में कितनी वंदे भारत ट्रेन चल रही हैं? 5 चल रही हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और अभी कितनी और नई वंदे भारत ट्रेन घोषणा की गई थी बताएंगे? जिन बच्चों ने अभी बजट के क्वेश्चन पढ़े होंगे, बजट जरूर पढ़ के जाना आप लोग। बजट और करंट अफेयर्स का और इकोनॉमिक्स का टॉपिक सेंसस जनगणना, ये दो टॉपिक जरूर पढ़ के जाना। तो नई वंदे मातरम लिख रहा हूं, नई वंदे भारत, नई वंदे भारत जो ट्रेन चली है, कितने की घोषणा की गई? 400 नई वंदे भारत ट्रेन और चलाएंगे। बहुत बढ़िया, वेरी गुड। तो नई दिल्ली से वाराणसी चलती है एक तो, एक नई दिल्ली से श्री माता वैष्णो देवी कटरा के लिए, एक मुंबई सेंट्रल से गांधीनगर कैपिटल के लिए गुजरात, एक नई दिल्ली से आपका अंडूरा हिमाचल के लिए और चेन्नई से बंगलुरु के लिए। ये 5 वंदे भारत अभी ट्रेन क्या है आपकी चल रही है। अच्छा, फिर बात आती है प्यारे बच्चे, पहली सुपर फास्ट ट्रेन ये 1 मार्च उन्नीस सौ उनहत्तर को चली थी दिल्ली से हावड़ा के बीच में। पहली रेल तो होगी 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन, लेकिन पूछे पहली सुपरफास्ट ट्रेन कब चली, तो आप कहेंगे 1 मार्च उन्नीस सौ उनहत्तर को। सबसे लंबी दूरी तय करने वाली ट्रेन कौन सी है? ये विवेक एक्सप्रेस है, डिब्रूगढ़ से कन्याकुमारी, लॉन्गेस्ट रूट है ये, बयालीस सौ सैंतालीस किलोमीटर, सत्तावन स्टेशन पार करती है, मतलब इस जगह रुकती है सत्तावन स्टेशन। ट्रेन की पटरी के बीच की जो दूरी है उसको गेज कहा जाता है। गेज, गेज यानी कि दूरी। आप लोग दो पटरी देखते होंगे, बीच में फट्टे लगे रहते हैं और दो पटरियों के बीच की दूरी। तो भारत में प्यारे बच्चे चार तरह के गेज चलते हैं। क्या चार गेज है? एक तो ब्रॉड गेज है जो सबसे चौड़ा है, 1.6 मीटर। अब आप इसमें 3.3 की गुणा करके फीट में भी निकाल सकते हैं इसको, तो लगभग 6 फीट के आसपास आएगा इतनी चौड़ाई। मीटर गेज में पूरा 1 मीटर का है, इसलिए इसको मीटर गेज कहा जाता है। नैरो गेज 0.762 का है और लिफ्ट गेज 0.610 मीटर का है। ये पटरियों की चौड़ाई। पहाड़ी क्षेत्र में क्या चलता है आपका? नैरो गेज चलता है, पतले गेज चलते हैं वहां पर। समतल पर क्या होते हैं? चौड़े गेज चलते हैं, क्योंकि डिब्बों की संख्या ज्यादा हो जाती है और पहाड़ी क्षेत्र में डिब्बों की संख्या क्या हो जाती है? कम हो जाती है।
भारत में पिचासी परसेंट क्या है? ब्रॉड गेज है, समतल पर रेलें ज्यादा चलती। तो दिक्कत, ज्यादातर कौन सा गेज है? आप कहेंगे भैया ब्रॉड गेज है। अच्छा, भारत में प्यारे बच्चे जोन कितने हैं टोटल? रेलवे को बांटा गया है कुल 18 जोन में, और जो 18वां जोन है वो दक्षिण तटीय रेलवे सबसे नया हेडक्वार्टर जिसका विशाखापट्टनम है। कोई भी दिक्कत भैया? अच्छा, अगर बात करेंगे सबसे बड़ा रेलवे जोन जो है वो नई दिल्ली है। 18 जोन में सबसे बड़ा जो रेलवे जोन है, क्या बोलेंगे भैया? आप कहेंगे कि भैया जी वो नई दिल्ली है। ठीक है जी, बहुत इंपॉर्टेंट है। राष्ट्रीय रेल संग्रहालय 1971 में नई दिल्ली में बना। नया रेलवे संग्रहालय अभी जो बना है, तो बहुत चर्चाओं में रहा करंट अफेयर्स में कि नया जो रेलवे संग्रहालय आपका बना है वो कहां पर स्थापित किया गया है? मैसूर रेलवे स्टेशन कर्नाटक में। मैसूर रेलवे स्टेशन कर्नाटक में। ठीक है, भारत का सबसे ऊंचा रेलवे स्टेशन आप बोलेंगे घूम रेलवे स्टेशन है वेस्ट बंगाल का, जिसकी ऊंचाई है कितनी? बाईस सौ अट्ठावन मीटर। नया फैक्ट है railways का, बहुत महत्वपूर्ण। भारत का सबसे ऊंचा रेलवे पुल चिनाब रेलवे पुल जम्मू एंड कश्मीर। भारत का सबसे लंबा रेलवे ब्रिज यानी रेल पुल या रेल सेतु बोले जिसको हम, तो डॉक्टर भूपेन हजारिका सेतु 9.15 किलोमीटर का। अब आप मुझे बताओ ये भूपेन हजारिका सेतु किस राज्य में स्थित है? सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन कौन सा है? वो गोरखपुर रेलवे स्टेशन उत्तर प्रदेश है। देश का पहला वाईफाई रेलवे स्टेशन कौन सा है? वो बंगलुरु सिटी रेलवे स्टेशन है। ठीक है, सेतु परियोजना 2019 में ये रेलवे क्रॉसिंग मुक्त भारत के लिए, यानी कि आप देखते होंगे रेलवे क्रॉसिंग पर लगातार घटनाएं होती रहती हैं। तो प्यारे बच्चे क्या बोलेंगे? सेतु परियोजना रेलवे क्रॉसिंग मुक्त करने के लिए। ठीक है, भारत का पहला पूर्णतः संचालित महिला स्टेशन कौन सा है जहां महिला ही ऑपरेट कर रही हैं? वो माटुंगा रेलवे स्टेशन है मुंबई का। तो क्या बोलेंगे? रेल संग्रहालय नया मैसूर में बना, ये बहुत नई चीज ऐड करनी है आपको। सबसे ऊंचा रेलवे स्टेशन अब धूम रेलवे स्टेशन है वेस्ट बंगाल का। भारत का सबसे बड़ा ऊंचा रेलवे पुल चिनाब, लंबा भूपेन हजारिका, सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन ये गोरखपुर हो गया। देश का पहला wifi railway station Bengaluru city railway station हो गया। ठीक है, तो दिक्कत। अच्छा, सेतु परियोजना प्यारे बच्चे क्या बोलेंगे? रेलवे क्रॉसिंग मुक्त करने के लिए हो गई। ठीक है, हाँ ये चीज तो हमको ऐड करनी पड़ेगी यहां पर, अब ये ऐड कर लेना। जैसे कि हम बात करें प्यारे बच्चे आपका प्लेटफॉर्म तो नहीं लिखाना हमने अभी।
रेलवे प्लेटफॉर्म नहीं ऐड कर रखा है हमने। देखो इसमें एक चीज याद रख लेना, जो रेलवे प्लेटफॉर्म है, सॉरी प्लेटफॉर्म लिख रहा हूं मैं, सबसे बड़ा जो रेलवे स्टेशन है, आपको मैंने एक जगह बताई थी, एक जगह बताई थी कि भारत में झंडे बनने का एक ही ऑफिशियल, एक ही ऑफिशियल जगह है आपकी हुबली। तो क्या बोलेंगे, अब बड़ा जो रेलवे स्टेशन है वो कौन सा है? वो हुबली है। हुबली कहाँ है आपका? कर्नाटक में। ये चीज प्यारे बच्चे आप लोग इसको एडिट कर लेंगे क्योंकि गोरखपुर से भी बड़ा हो गया है। कौन आपका? हुबली, कर्नाटक। ठीक है, कर लिया ये एडिट, एक बार थम्स अप कर देंगे, कोई दिक्कत? आगे चलेंगे, आगे आएंगे। चितरंजन लोकोमोटिव वर्क्स, ये क्या है प्यारे बच्चे? ये रेल निर्माण की कुछ इकाइयां हैं और रेल निर्माण की कुछ इकाइयों में क्या लिख रहे हैं सर? आपने एक सौ चारवा सी ए गलत बताया है क्या? करण चौधरी सर ने अपनी क्लास में आपको वीडियो के, हाँ हो सकता है गलती होगी, वो मुझसे बता दिया होगा, कई बार गलती हो जाती है, लेकिन मुझे पता नहीं है इसका क्या लिख रहे हैं आप। हो गया होगा, मैंने गलत बता दिया। I am not a perfect, मैं हमेशा कहता हूँ रोबोट नहीं हूँ मैं, कहीं हो जाता है कभी कई बार, क्योंकि थ्योरी क्लास में गलती की गुंजाइश कम होती है, लेकिन जब आप ऑब्जेक्टिव बहुत सारी चीज़ों को एक साथ पुट कर रहे हैं तो एक दो चीज़ें इधर उधर हो जाती हैं। लेकिन मैं हमेशा कमेंट पिन कर देता हूँ उसके लिए, और आप तक वो मैं सूचना भेजाता हूँ कि सॉरी मुझसे यहाँ पर ये गलती हुई है, क्योंकि जब हम थ्योरी को बड़े आराम से पढ़ा रहे होते हैं तो डिलीवर आराम से हो पाता है, लेकिन मान के चलो हम फैक्चुअल चीज़ों को बता रहे हैं लगातार ऑब्जेक्टिव किसी प्रैक्टिस सेट में, तो चीज़ें हो जाती हैं, तो कोई इतनी बड़ी बात नहीं। इंटी क्या बोलेंगे? Integral coach factory, integral coach factory Perambur, rail coach factory Kapurthala, Kapurthala, rail spring कारखाना ये ग्वालियर में, डीजल लोकोमोटिव वर्क्स ये कहां पर है? मडुआडीह वाराणसी सबसे ज्यादा पूछा जाता है। डीजल लोकोमोटिव वर्क्स और इंटीग्रल कोच फैक्ट्री पेरम्बूर और मडुआडीह, ये दोनों जरूर याद रखें। व्हील यानी पहिए और रेलवे के जो एक्सल बनते हैं ये चेहलांका बंगलुरु में बनते हैं। कहां पर? चेहलांका बंगलुरु में बनते हैं। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत? यहां पर देखेंगे ध्यान से, सीन टू पर दिखाएं, छोटा पॉइंट है।
ये भैया एक बार बताना थम्स अप करके, सीन टू पे आप लोगों को साफ दिख जाता है ना। भारत में सबसे पहले मेट्रो रेल कलकत्ता में चली, और अभी आपका पैट में पूछा गया था पहली अंडर वाटर मेट्रो कहां पर चली, ये कोलकाता में। पूछे पहली मेट्रो भी कोलकाता में और अंडर वाटर मेट्रो भी कहां प्यारे बच्चे, ये भी आपका दोस्त कोलकाता में चली। ठीक है, बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं ठीक दिख रहा है, तो आप एक बार भैया स्क्रीन बढ़ा लेंगे, काम चल जाएगा जी, इतना क्लियर है, ये सही है अंश, very good. Delhi metro rail का प्रारंभ 25 दिसंबर 2002 को चलाई गई, यानी दूसरी जो मेट्रो चली कोलकाता के बाद में वो चली सीधे दिल्ली में। ठीक है, क्या बोलेंगे, यह मेट्रो तीस हजारी से शाहदरा के बीच चलाई गई है। मेट्रो मैन ऑफ इंडिया किसको बोलते हैं, वो श्रीधरन को कहते हैं। किसको, वो उसी का नाम है, शुभम पंडित उसी का नाम रखा गया है भाई। 327 एन एच थ्री ट्वेंटी सेवन जो हम जानते हैं वो हम जानते हैं आपका किसके नाम को, जो हमारा N H forty four A है। ध्यान से देखेंगे मेट्रो मैन ऑफ इंडिया, क्योंकि मेट्रो के संस्थापक इन्हीं को कहा जाता है। बंगलुरु में मेट्रो 2011 में, मुंबई में 2014, चेन्नई 2015, जयपुर मेट्रो कब चली 2015, लखनऊ 2017, ग्रेटर नोएडा 2019 में। रेलवे की नई हेल्पलाइन कौन सी है, 139 है। रेलवे का नया हेल्थ रोबोट, उसका क्या नाम रखा गया है, रक्षक नाम रखा गया है। रेलवे यात्रियों की सामान की निगरानी के लिए कौन से ड्रोन को विकसित किया गया, निंजा ड्रोन को। सामान की चोरी बहुत होती है railways में। रेलवे का पहला दृष्टिहीन, दृष्टिहीनों के लिए जो लोग देख नहीं पाते हैं, मैसूर रेलवे स्टेशन कर्नाटक। देश का पहला 5 स्टार युक्त रेलवे स्टेशन कौन सा बना है, Gandhinagar railway station Gujarat. Rail दुर्घटनाओं से बचने के लिए कौन सी प्रणाली को विकसित किया गया, कवच सुरक्षा प्रणाली। ठीक है, भारत के 3 पर्वतीय रेलवे स्टेशन यूनेस्को की धरोहर सूची में शामिल हैं। Darjeeling Himalayan railway 1999, Nilgiri mount railway line 2005 Tamil Nadu, कालका शिमला लाइन जो है आपकी 2008 की हिमाचल प्रदेश की। तो कितने हमारे रेलवे स्टेशन हैं पर्वतीय रेलवे स्टेशन जो यूनेस्को की लिस्ट में, वो 3 हैं। ठीक है जी, ऐसे ही बात करते हैं हम जल परिवहन की। भारत में व्यापार का 95% हिस्सा, यानी जो सामान है अन्य देशों से, देश के अंदर तो मैंने बताया सड़क से, लेकिन देश के बाहर से जो सामान आता है वो वायुयान से नहीं आता, वो पानी के थ्रू आता है। ठीक है, तो क्या बोलेंगे, भारत में व्यापार का सर जी देशों की संसद के नाम, विभिन्न देशों में बहने वाली नदी, और प्यारे बच्चे इतने छोटे टॉपिक हैं जो आप कर सकते हैं।
उसको आप कहीं कोई गूगल पे भी आप पढ़ेंगे तो आपको मिल जाएगा सभी देशों की संसद का नाम, वो आप पढ़ सकते हैं, प्लीज़ आप पढ़ लीजिए। ऐसी छोटी छोटी चीज़ों के लिए ना बोलें कि भाई आप SSC CGL का एग्जाम देने जा रहे हैं कि मैं आपको उपनाम की क्लास कराऊं कोई, वो पॉसिबल नहीं है, है ना। ये वो चीज़ें हैं जिनमें आपको जिस कंटेंट को ढूंढने में आपको समय लग सकता है, वो सभी मैंने आपको प्रोवाइड कराया है। ध्यान से देखो, भारत के व्यापार का कितना 95% हिस्सा जल परिवहन से होता है। बहुत पूछा जाता है भारत में कितने बंदरगाह हैं, तो आप कहेंगे भारत में तेरह बड़े बंदरगाह हैं। कितने? तेरह बड़े। और छोटे बंदरगाह जो लगभग कितने हैं? 200 हैं। अब जो बड़े बंदरगाह हैं इसमें से पूछा जाता है सबसे अधिक बंदरगाह भारत के, बड़े बंदरगाह भारत के किस राज्य में है? तो क्या बोलोगे? तमिलनाडु में। तुतीकोरिन, जिसको तुतीकोरिन भी हम बोलते हैं, चेन्नई और एन्नौर। तो तमिलनाडु में कितने पोर्ट हैं? तेरह में से तीन तो कहां पर है? तमिलनाडु में ही है। कितने पोर्ट? तीन पोर्ट तमिलनाडु में ही। ध्यान से देख सकते हैं आप प्यारे बच्चे, ये हो गया आपका एक कांडला, सीन टू पर दिखा देंगे एक बार भैया, क्या बोलोगे? ये हो गया कांडला आपका। महाराष्ट्र में दो हैं आपके, मुंबई और न्हावा शेवा। मारमा गोवा ये गोवा में हो गया आपका, गोवा में। न्यू मंगलुरु ये कर्नाटक में हो गया। केरल का कोच्चि हो गया। और ये देखो अकेले तमिलनाडु में तीन बड़े बंदरगाह हैं, ठीक है। एन्नौर हो गया, आंध्र प्रदेश का विशाखापट्टनम, उड़ीसा का पारादीप और पश्चिम बंगाल का कोलकाता हो गया। तो कितने हो गए आपके? बारह। और एक कहां पर है प्यारे बच्चे आपका? पोर्ट ब्लेयर। तो कुल मिलाकर के क्या हो जाते हैं? ये तेरह हो जाते हैं, ठीक है। अच्छा, अब पूछ लेगा पश्चिमी तट पर जो वेस्टर्न कोस्ट है, पश्चिमी तट पर बड़े बंदरगाह कितने हैं? तो क्या बोलेंगे बड़े बंदरगाह कितने हैं भैया? तो आप कहेंगे भैया जी छह हैं। क्या बोलोगे? छह हैं। कौन सा बड़ा बंदरगाह है जो आपका प्यारे बच्चे आपसे पूछे बंगाल की खाड़ी में स्थित है, पूर्ण रूप से बंगाल की खाड़ी में, तो पूरा घिरा हुआ पोर्ट ब्लेयर है। बाकी ये सब कहाँ है? ये पूर्वी तट पर है। आगे चलेंगे, छोटे बंदरगाह, भाई बड़े बंदरगाह तो सबसे ज्यादा तमिलनाडु में हो गए। अब ये क्वेश्चन पूछ लेता आपसे, पूछ लेगा एन्नौर जो बंदरगाह है कहां पर है? तमिलनाडु में है। न्हावा शेवा कहाँ है? महाराष्ट्र में है। पूछ लेगा आपसे प्यारे बच्चे, पारादीप बड़ा पूछा जाता है, पारादीप बंदरगाह भारत के किस राज्य में स्थित है? तो उड़ीसा में स्थित है और मिलान के लिए खूब आता है, ठीक है जी। छोटे बंदरगाह सबसे अधिक महाराष्ट्र राज्य में है, कितने हैं? अड़तालीस बंदरगाह, अड़तालीस। न्हावा शेवा जो बंदरगाह है <clears throat> जिसको हम जवाहर, जवाहरलाल से मतलब है जवाहरलाल नेहरू जी के नाम पर हो गया, कहां पर है? महाराष्ट्र में। यह भारत का सबसे बड़ा कंटेनर पोर्ट है। कंटेनर से क्या मतलब होता है कि भारत में समुद्र से जो सामान आता है वो कंटेनर में आता है। कंटेनर जानते हो, ट्रक के ऊपर जैसे चैम्बर बना होता है, जैसे आपने ये छोटा सा ट्रक देखा होगा ऐसा, और ट्रक के पीछे यहाँ पर एक कंटेनर लगा रहता है बड़ा सा, देखा है आप लोगों ने? ये नहीं देखा होगा सभी बच्चों ने। ये कंटेनर है। ऐसे कंटेनर रखने के लिए पबजी में देखे होंगे तुमने, कंटेनर बड़े रखे मिलते हैं। कौन सा है वो जगह जहाँ पे कंटेनर कंटेनर रहते हैं, बहुत सारे सामान ज्यादा मिलता है जहाँ पे। सबसे बड़ा कंटेनर पोर्ट है आपका कौन सा? जवाहरलाल। और सबसे बड़ा कृत्रिम यानी कि आर्टिफिशियल, कृत नेचुरल नहीं है, मनुष्य के द्वारा बनाया गया है, मनुष्य के द्वारा बनाया गया है। ओके, मुंबई बंदरगाह महाराष्ट्र, ये सबसे बड़ा नेचुरल है और सबसे ज्यादा व्यापार यहीं से होता है, जहां से व्यापार होगा वही सबसे व्यस्त भी है। अगर हम बात करते हैं प्यारे बच्चे महाराष्ट्र में, ठीक है, महाराष्ट्र में ही प्राकृतिक है आपका मुंबई और कृत्रिम न्हावा शेवा हो गया। कांडला बंदरगाह ये गुजरात का, जिसका नया नाम क्या है? दीनदयाल उपाध्याय। सबसे अधिक इंपोर्ट जो सामान आता है, इंपोर्ट मतलब आना, तो सबसे ज्यादा इंपोर्ट होता है आपका कहां? कांडला पर। यहां देखेंगे साइड में मांडवी, ये सीन टू पर दिखा दें, क्या पता नहीं दिख रहा हो। दाहेज ओखा, ये गुजरात के छोटे बंदरगाह हैं। ठीक है, आगे देखेंगे। <laughs> सबसे अधिक आयात कांडला बंदरगाह पर होता है। मार्मा गुआ जो बंदरगाह है, मार्मा गोवा बंदरगाह प्यारे बच्चे ये कहां पर है? गोवा में, अभी बताया। न्यू मंगलोर कहां पर है? ये कर्नाटक में, और कर्नाटक में कारवाड़ छोटा बंदरगाह भी है। पारादीप मैंने बताया सबसे ज्यादा पूछा जाता है। स्वतंत्रता के बाद में स्थापित पूर्वी तट पर यह पहला बंदरगाह था, यानी यह भी आर्टिफिशियल था। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं प्यारे बच्चे। सौरभ अग्रिहारी। तुतीकोरिन बंदरगाह ये कहां पर है? तमिलनाडु में। टोडी और कराईकल, टोडी और कराईकल छोटे बंदरगाह हैं। ठीक है, एन्नौर बंदरगाह ये प्यारे बच्चे तमिलनाडु में है और ये पहला कॉर्पोरेट बंदरगाह है, पहला कॉर्पोरेट बंदरगाह है। चेन्नई बंदरगाह कहां पर? तमिलनाडु में, और सबसे इंपोर्टेंट है, सबसे पुराना बंदरगाह है और सबसे गहरा है विशाखापट्टनम, जिसको हम विजाग के नाम से भी जानते हैं। किस नाम से? विजाग के नाम से भी जानते हैं। कोलकाता बंदरगाह ये हुगली नदी पर है। इंपोर्टेंट पता है क्या है?
अगर आप सारे बंदरगाहों की स्थिति देखें, चाहे वो कांडला हो, चाहे वो नाहवा सावा मुंबई हो, या फिर मार्मागुआ हो, या फिर न्यू मंगलौर हो, और आपका क्या बोलेंगे आप इधर <clears throat> कोई भी आपका बंदरगाह है, सभी समुद्र तट पर हैं, लेकिन अकेला ये बंदरगाह है जो हुगली नदी पर है। हुगली नदी पर क्यों है भैया? ध्यान से देख सकते हैं आप इस बात को कि देखो यहां हुगली नदी गिरती है और यह समुद्र के अंदर के स्थित है, तो ये जहाज कहां जाते हैं? अंदर की तरफ जाते हैं, हुगली नदी पर अंदर स्थित है, ठीक है। तो कौन सा ऐसा पोर्ट है जो आपका नदी पर स्थित है? तो वो कोलकाता है। पोर्ट ब्लेयर हो गया, कोचीन बंदरगाह ये केरल में है, और कोझिकोड बंदरगाह, अलेघी बंदरगाह, ये छोटे बंदरगाह हैं, ठीक है। कॉर्पोरेट का क्या मतलब होता है? कॉर्पोरेट का मतलब होता है प्यारे बच्चे व्यवसाय, व्यापार। आगे बिल्कुल पढ़ सकते हो भाई राहुल पाठक जी, SSC जीडी के लिए बिल्कुल पढ़ सकते हैं। राष्ट्रीय जलमार्ग, जैसे राष्ट्रीय राजमार्ग है ऐसी राष्ट्रीय जलमार्ग हैं आपके, पांचों को याद रखेंगे। एन क्या बोलोगे? नेशनल, जैसे नेशनल हाईवे आप बोलते हैं, ऐसे ये वाटरवे हैं, जलमार्ग हैं। एन डब्ल्यू वन उसको एन एच वन बोलते हैं, इसको N W one, N W two, N W three, N W four, N W five. पहला कहां से है? इलाहाबाद से हल्दिया। दूसरा सदिया से धुबरी यानी असम में है, ब्रह्मपुत्र नदी पर। कोल्लम से कट्टापुरम, ये केरल से लेकर के आपका चमकारा तक, उद्योग मंडल नहर भी बोलते हैं इसको, इसी का हिस्सा है। विजयवाड़ा और काकीनाडा और पुडुचेरी को आपस में जोड़ने वाला आंध्र प्रदेश तमिलनाडु में एन डब्ल्यू फोर है। एन डब्ल्यू फाइव तलचर से धमरा को जोड़ता है उड़ीसा और ब्राह्मी नदी पर, ठीक है, उड़ीसा और ब्राह्मी नदी पर है। और अंतिम आता है हमारा क्या? वायु परिवहन। देखना ये बहुत इंपॉर्टेंट है, और अगर मैं पूछूं इसमें जो अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे हैं वो जरूर आप एक बार पढ़ के जाना, है ना। कुछ नहीं पढ़ो तो। भारत में वायु परिवहन की शुरुआत कब हुई है? बहुत बार पूछा गया प्रश्न है। 1911, इलाहाबाद से नैनी के बीच में। भारत में कुल 30 अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे हैं। सबसे पुराना हवाई अड्डा है जुहू एरोड्रम भारत का, मुंबई में। सबसे छोटा हवाई अड्डा है मिजोरम का लैंगपुई। मिजोरम का क्या है? लैंगपुई है। सबसे बड़ा हवाई अड्डा इंदिरा गांधी, ए मतलब अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट। सबसे व्यस्त भी यही है और सबसे लंबा रनवे भी इसी का है। रनवे का मतलब होता है जिस पर वायुयान उतरते हैं और तेज जाकर के ऊपर जाते हैं। सबसे ज्यादा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे केरल में हैं। अंतर्राष्ट्रीय त्रिवेंद्रम, कोचीन, कालीकट और कन्नूर। क्या बोलेंगे? त्रिवेंद्रम, कोचीन, कालीकट और कन्नूर।
ठीक है जी, त्रिवेंद्रम, कालीकट और आपका कोचीन और कन्नूर, ये चार हैं। नेक्स्ट है, ये वो हवाई अड्डे हैं प्यारे बच्चे, स्क्रीनशॉट लेंगे और एक बार पढ़ेंगे सबको बहुत ध्यान से। जेवर हवाई अड्डा क्या है? वो भी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है। छत्रपति शिवाजी, जो छत्रपति शिवाजी महाराज जी के लिए अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा महाराष्ट्र में है। सुभाष चंद्र बोस जी के लिए जरूर पढ़ें, कोलकाता में है। अन्ना हवाई अड्डा चेन्नई में। डॉक्टर बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर जी के लिए नागपुर महाराष्ट्र में। वल्लभ भाई पटेल जी के लिए अहमदाबाद गुजरात में। गोपीनाथ बारदोली जी के लिए ये गुवाहाटी में, जो असम के सीएम थे, ये भारत रत्न में भी मैंने आपको बताया था। चौधरी चरण सिंह हवाई अड्डा ये लखनऊ में है, चौधरी चरण सिंह जी के लिए। गुरु रामदास जी के लिए अमृतसर में। अच्छा, गुरु रामदास जी कौन से गुरु थे बताएंगे एक बार? सिखों के कौन से गुरु थे? मैंने प्रैक्टिस सेट में आपको कई बार ये बताया है। शेख आलम हवाई अड्डा श्रीनगर में है। राजीव गांधी हवाई अड्डा हैदराबाद में है। वीर सावरकर पोर्ट ब्लेयर। दाबोलिम गोवा का बहुत पूछा जाता है, दाबोलिम लगातार। देवी अहिल्याबाई होलकर इंदौर में है। कहां पर है? इंदौर में। बढ़िया, बहुत बढ़िया। चौथे गुरु थे, चौथे वाले सारे ठीक है। कुछ बच्चे दूसरे बता रहे हैं, चलो नहीं प्यारे बच्चे, दूसरे नहीं है, दूसरे तो अंगद देव थे। क्या बोलोगे? दूसरे तो अंगद देव थे। मैंने बताया नान खा के अंगद अमर हो गए, फिर राम के पास चले गए। नान खा के अंगद मतलब नान से नानक, अंगद गुरु अंगद देव, फिर आपके कौन? अमरदास, फिर रामदास, फिर आपका अर्जुन देव है। लाल बहादुर शास्त्री जी के लिए कहां पर है? वाराणसी में। नोएडा इंटरनेशनल ये जेवर में बना अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है। पाक्योंग हवाई अड्डा सिक्किम, सिक्किम में है। बीजू पटनायक उड़ीसा में सीएम रहे थे वहां के। जयप्रकाश नारायण जी के लिए बिहार में। स्वामी विवेकानंद जी के लिए रायपुर में है, छत्तीसगढ़ में। बिरसा मुंडा जी के लिए बहुत पूछा जाता है, रांची में, झारखंड में है। कैंपागोड़ा कर्नाटक बहुत पूछा जाता है। अमोसी ये लखनऊ में है। जॉली ग्रांट देहरादून बहुत महत्वपूर्ण है। अंगुल कहां पर है? उड़ीसा में। झारसुगुड़ा जरूर याद रखें, उड़ीसा में। दीमापुर नागालैंड का बहुत पूछा जाता है। अगाती लक्षद्वीप का हवाई अड्डा है, बहुत बेहतरीन। बेल्लारी कहां का है? ये कर्नाटक का है। ठीक है, क्या बोलेंगे? बेल्लारी कर्नाटक का है। उमरोई, उमरोई कहां का है? श्रीलंका। दापोरिजो अरुणाचल प्रदेश। पाशीघाट अरुणाचल प्रदेश। छबुआ असम का और मोपा है आपका गोवा का। तो क्लास में हम काफी तेज चले, लेकिन हमारी सारी चीजें हो गई कवर। स्क्रीनशॉट उम्मीद करूंगा आप लोगों ने लिए होंगे और आप एक बार पढ़ लेंगे सारी चीजों, ठीक है।
बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। अर्जुन देव को जहांगीर ने मारा था, बहुत सही। तो अपना ख्याल रखिए बहुत सारा। अजीत सिंह राणा एकदम सही उत्तर देते हुए, ठीक है, ख्याल रखिए, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।